दोस्तों, क्या आप सच में ही सीरियस हैं Property खरीदने के, या वैसे ही आर एन डी करते रहते हैं कि यहाँ पे चीज़ें हैं वहाँ पे चीज़ें हैं? लेकिन आज बहुत काम की चीज़ आप लोगों को बताने वाला हूँ, वो ये है। सबसे पहले तो आज मैं आपको Sohna के बारे में बताऊंगा और Sohna के बारे में एक बहुत गजब का प्रोजेक्ट के बारे में ही बताऊंगा। जैसे कि अगर लाइन में देखेंगे, जैसे Sohna शुरू होता है तो आपको देखने को मिलेंगे central park, Ashiana, signature global के फ्लोर, फिर प्लॉट के जैसे कि ए टी एस, ब्रिज वगैरह, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जैसे एक टाइम के अंदर जब गुड़गांव की स्टार्टिंग हुई तो साइबर सिटी के नाम से जानते थे लोग, क्योंकि वो दिल्ली के नज़दीक था। अगर आप Sohna में कोई जाना चाहता है तो वो गुड़गांव के नज़दीक लेना चाहता है, यानी इसी एरिया के अंदर सेक्टर 35, 36, सेक्टर आपका 33, सेक्टर 32, ये जो एरिया है सेंट्रल पार्क, signature ग्लोबल, और यहाँ पे बहुत सारे दीनदयाल के फ्लोर हैं, क्योंकि कोई भी अंदर नहीं जाना चाह रहा है क्योंकि कनेक्टिविटी नहीं है। इसी वजह से जब गुड़गांव की डेवलपमेंट शुरू हुई थी साइबर सिटी, तो कोई कनेक्टिविटी नहीं थी, सिर्फ एक नेशनल हाईवे एन एच एट था। आज इसी अपॉर्चुनिटी को मैं आपके साथ है ना वो शेयर करूंगा, और शेयर करूंगा एक बहुत अच्छे बिल्डर फ्लोर के बारे में, बहुत गजब की। आज इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको साइट के बारे में बताऊंगा, अगली वीडियो में आपके सामने पिटारा खोलूंगा क्या है वो। तो सबसे पहले आप Sohna की इस लोकेशन के बारे में कि इस एरिया के अंदर आज Property खरीदने का क्या बेनिफिट है, तो वीडियो को शुरू करते हैं, पूरा देखना। समझने के बाद जब दूसरी वीडियो आप लोगों के लिए लेके आऊंगा ना, उसमें बहुत कुछ है आप लोगों के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए भी और एंड यूजर के लिए भी। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था आपको कि जब गुड़गांव की शुरुआत हुई थी, जब गुड़गांव डेवलपमेंट हुआ था, तो साइबर सिटी डीएलएफ की जो कमर्शियल एक्टिविटी वो स्टार्ट हो गई थी। डीएलएफ ने प्लॉट, फ्लोर, फ्लैट ये सारी चीज़ें स्टार्ट की थी, क्योंकि वो एरिया इसलिए भी आज भी डिमांड में है और सबसे ज़्यादा रेट आपको उसी एरिया में मिला क्योंकि वो दिल्ली के नज़दीक था। तो सबसे पहले वो डेवलप हुआ, रेट बढ़े, इन्वेस्टमेंट बढ़ी, सारी चीज़ें उसी एरिया के अंदर सबसे पहले स्टार्ट हुई, क्योंकि वहां पे एक ही कनेक्टिविटी नेशनल हाईवे एन एच एट जो जोड़ती थी आपको दिल्ली और गुड़गांव के साथ। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये वाला जो एरिया है ये गुड़गांव, आप साइबर सिटी डीएलएफ और गुड़गांव से और Sohna के बीच की जो कनेक्टिविटी है वो इस एलिवेटेड से कनेक्ट होती है Sohna के साथ। तो जो सबसे पहले जो Sohna का एरिया है ये वाला, जैसे सेंट्रल पार्क सबसे पहले आया, फिर आशियाना यहाँ पे आया, फिर उसके बाद सिग्नेचर आया, उसके बाद गोदरेज आया, ब्रिज आया, तो ऐसे करते करते सारे धीरे धीरे डेवलपर आए। तो आज सेंट्रल पार्क के आप रेट देखो, छत्तीस हजार रुपये प्लॉट बिकने वाले आज ढाई लाख रुपए गज तक पहुंच चुके हैं। ठीक है, उसके बाद आसियाना हमारा में अनमोल में ऑलरेडी फैमिली सेट है। उसके बाद सिग्नेचर ग्लोबल ने दीनदयाल के फ्लोर लॉन्च किए, 60 से पैंसठ लाख रुपए में यहाँ पे लॉन्च किया। आज एक, एक करोड़ प्लस यहाँ पे रीसेल होती है। तो ये वाली जो कनेक्टिविटी है ये सबसे प्रीमियम कनेक्टिविटी है, क्योंकि ये आज के दिन है ना रनिंग है। और ये वाला जो सर्कल देख रही है ये डीएमआईसी है, और इधर सारा कमर्शियल एरिया है जिसमें कमर्शियल एक्टिविटी होगी। ये पूरा मॉल बनने लग रहा है यहाँ पे। तो आज अगर आप समय पे इस एरिया के अंदर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी अगर आपको जल्द मिलती है रीसेल में, मैं नहीं कहूँगा कि आप रीसेल में जाके अपॉर्चुनिटी को खरीदें, मैं चाहता हूं कि आप फ्रेश में घुसो, तब आपको बढ़िया रिटर्न मिलेगा, पैसा धीरे जाएगा। ये वाला जो एरिया है सारा सिग्नेचर ग्लोबल, यहाँ आरओएफ के ये प्लॉट है, दीनदयाल प्लॉट है। आप एक चीज समझना कि भाई जो दीनदयाल के प्लॉट की जो प्रोजेक्ट है जितने भी यहाँ पे हैं सब के अंदर फ्लोर बनेंगे और सबको डेवलपरों ने खरीद लिया है, खरीद भी रहे हैं, जो जितना रेट मांग रहा है वो खरीद रहा है, क्योंकि इन प्लॉटों के ऊपर चार फ्लोर बनने हैं। तो यहाँ पे रेट इसलिए हाई है क्योंकि अब यहाँ फ्लोर देखने को मिलेगा। इस एरिया में देख रहे हो ये कमर्शियल है, और यहाँ से ऐसे 75 मीटर का जो रोड है वो निकलेगा, जो Sohna का सबसे बड़ा रोड होगा, उसके ऊपर होगा ये डीएमआईसी। ठीक है, एक चीज और मैं आप बता देता हूं, यहां से ना आपको रास्ता दिखेगा और लैंड छोड़ी हुई मिलेगी। ये है वो 60 मीटर का रोड जो गुड़गांव से एक्सटेंशन रोड से डायरेक्ट ऐसे जाएगा, बीचों बीच Sohna और सेंट्रल पार्क के बीच होता हुआ आगे जहां गोल्डन पार्क वगैरह है वहां पे जाके कनेक्ट होगा। तो यहां से कनेक्ट होना है। किसी दिन डीएमआईसी की प्रॉपर वीडियो भी बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ताकि आपको पूरी चीजें समझ में आए। तो इधर भी पूरी अरावली की पहाड़ियां हैं और इस साइड भी अरावली की पहाड़ियां हैं। ये एरिया पूरा कमर्शियल का होगा। जैसे यहां से ना 75 मीटर का रोड ऐसे बनेगा, उसके साथ साथ ये सारा कमर्शियल एरिया है, तो कमर्शियल एक्टिविटीज भी यहाँ पे जल्द होगी। और गुड़गांव से Sohna जाने में टाइम कितना, 15 मिनट का। आपके new gurgaon से गुड़गांव आने में ज्यादा टाइम लगता है, बल्कि Sohna से गुड़गांव आने में कम टाइम लगता है। अब आप ये भी कहोगे कि टोल लगेगा, भाई तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये का पास बनता है महीने का, मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा नहीं है। गाड़ी यूज कर रहे हो तो इतना तो तेल भी फूकते होगे, तो भाई इतना टोल देने में कोई हर्जाना नहीं है। यहाँ पे ये आरओएफ के हैं, यहाँ पे प्लॉट ऑलरेडी लॉन्च किए गए हैं आरओएफ ने। एक पच्चीस तीस का यहाँ पे रीसेल हो जाता है एक चालीस प्लॉट के हिसाब से। ये पार्क फोर एंड फाइव है, ठीक है। ये डीएमआईसी है, पार्क फोर एंड फाइव डिलीवर्ड हो गया है, लोग रह रहे हैं, रेंट काफी अच्छा है। ये डीएमआईसी का सर्कल है पूरा, आप इस रोड से कनेक्टेड हैं। उसके बाद अगर आप गुड़गांव की तरफ से आते हैं तो डायरेक्ट एलिवेटेड को यूज कर सकते हैं। उसके बाद ये डीएमआईसी दिल्ली की तरफ चला जाता है। आपने देखा होगा पीछे सिग्नेचर ग्लोबल ने अभी फ्लोर लॉन्च किए थे, दो करोड़ का फ्लोर मिलता है, दो करोड़ का फ्लोर मिलता है। जबकि अगर वो फ्लोर अगर आप लेते हैं तो आप ना तो Sohna के हैं और ना ही गुड़गांव के हैं। उस फ्लोर में रहने के लिए भी आपको टोल पे करना पड़ेगा। बच्चों को या Sohna भेजना पड़ेगा या आपको गुड़गांव भेजना पड़ेगा। Sohna में ये तो बेनिफिट है, कम से कम यहीं पे यूनिवर्सिटी है, यहीं पे स्कूल है, यहीं पे सारी चीज़ें एक्टिव हैं, कमर्शियल एक्टिव है, सारी चीज़ें हैं। तो ये एलिवेटेड चलता हुआ हाईवे है। मेरे हिसाब से यहाँ कभी ट्रैफिक नहीं होगा, क्योंकि आपको दो हिस्सों में ये रोड डिवाइड होता है। एक एलिवेटेड है, जो Sohna का जो ट्रैफिक है वो ऊपर ही ऊपर गुड़गांव के लिए चला जाता है। सर्विस लाइन पे ट्रैफिक वो होगा जो आसपास के लोग यहाँ पे रहते हैं। देखो इतना तो ट्रैफिक बनता है, अगर लोग रहेंगे और फिर रोड के ऊपर आएंगे तो कनेक्टिविटी बढ़ेगी। इधर वाला एरिया आप देखोगे पूरा डेवलप है, फैमिलियां शिफ्ट हो गई है, सिग्नेचर ने यहाँ पे फ्लोर पे पोजीशन है वो दे चुका है। उसके पीछे पूरी पहाड़ियां हैं, कोई आर जोन नहीं है, डेवलपमेंट नहीं है, एनजीटी का एरिया है। एक अपडेट दे देता हूं कि यहाँ पे आर ओ एफ फोर एस का यहाँ पे अफोर्डेबल आ रहा है। ये हाई एक्सटेंशन वायरस प्रोजेक्ट के ऊपर से है, ये एंट्री है इसकी, तो यहाँ पे अफोर्डेबल आ रहा है। आपका मन है तो उसमें भर देना अगर आप एलिजिबल है। अफोर्डेबल के बारे में नहीं जानते हैं तो वीडियो डली हुई है, आप चेक कर सकते हैं। ये पीछे सारा सेंट्रल पार्क है, मेन रोड से एक किलोमीटर अंदर तक सेंट्रल पार्क फैला हुआ है। ये आशियाना का है, ये ब्रिज के फ्लोर है। उसके बाद ये गोदरेज का है, ब्रिज का फ्लोर अफोर्डेबल, अफोर्डेबल भी ब्रिज का ये लगा लो आज के समय में चालीस से पचास लाख रुपए का बिकता है। उसके बाद सिग्नेचर का अफोर्डेबल से ना साठ से सत्तर लाख रुपए रीसेल होती है, पंद्रह लाख पंद्रह हजार रुपए यहाँ पे खरा रेंट मिलता है। ये Property उन्नीस लाख से लेके बाईस लाख, क्योंकि अलग अलग साइज है, उन्नीस से बाईस लाख रुपए में बिकी हुई ये Property. उस टाइम पे लोगों ने बहुत कैंसिलेशन करा कि Sohna में कोई नहीं आएगा इतना रेंट में। आज यहाँ पंद्रह हजार रुपये है, वो बहुत भरा हुआ है, एक बार विजिट करना इसमें। और इनका जो ये कमर्शियल है, कमर्शियल के अंदर हर प्रकार की शॉप है। अगले साल तक ये मॉल आपका स्टार्ट हो जाएगा। फिर देखना लोग सबसे ज्यादा इस एरिया में रेंट पे रहेंगे। और इस एरिया में एक बेनिफिट है, वो क्या है कि यहाँ पे ना एक फ्लाईओवर है, यहाँ पे ये वाला, और इसके नीचे से अंडरपास है, तो आप इधर भी जा सकते हैं और यहाँ से इधर भी आ सकते हैं, ये भी बेनिफिट है आपके लिए। एक बेनिफिट और मैं बता देता हूं कि मान लीजिए आप इस एरिया में रहते हैं, इधर रहते हैं तो यूनिवर्सिटी आराम से जा सकते हैं, तो यहाँ रहते हैं तो आप यहाँ से यू टर्न लेके आप यहाँ पे जीडी गोयनका स्कूल भी है, के आर मंगलम यूनिवर्सिटी भी है, तो एजुकेशन आपके बिल्कुल बगल में है। उसके बाद इसी उसके अंदर डॉक्टर के भी है, लैब भी खुली हुई है मेडिसिन के लिए इसके अंदर, ठीक है। ऑलरेडी यहाँ पे और भी फैमिली है। ये तुलसियानी का अफोर्डेबल है, अब इसका पता नहीं कब पोजीशन होगा। ब्रिज के ये फ्लोर ये बहुत महंगे हैं। ये हमने जो छोटे से छोटा साइज था टू बी एच के का पैंसठ से छियासठ लाख रुपए में ये बेचा हुआ था, ठीक है, तकरीबन दो ढाई साल पहले की बात हो गई। आज यहाँ एक करोड़ प्लस का रेट है। जो बड़ा साइज था पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का, वो एक करोड़ के आसपास प्लस ही हमने बेचा था। आज वहाँ पे अच्छा खासा मार्जिन है, पचास साठ लाख रुपए का प्रीमियम है और तीस हजार रुपए के आसपास का रेंट यहाँ पे मिलता है। सेंट्रल पार्क में जो सबसे पहले जो फ्लोर आए थे उसमें अगर देखोगे तो आपको डेढ़ करोड़ के आसपास का रीसेल फ्लोर मिलता है। अगर मैं कहूँ कि इस एरिया में मैं आपको तरोताज़ा फ्लोर दे देता हूँ बहुत अच्छे अच्छे अप्रिसिएशन के अच्छे पेमेंट प्लान के साथ, तो कैसा रहेगा? फ्यूचर है, अच्छा है। Sohna का ये एरिया ब्राइट होता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों अगर आप रेंट पे रहते हैं, Property खरीदना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि मैं रेंट भी पे करूंगा, फिर Property की जो लोन लूंगा उसका भी ईएमआई मुझे देना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक नंबर की Property है आपके लिए। अगली वीडियो बहुत नॉलेज वाली वीडियो है, क्योंकि मैं जो Property आपको गाइड करूंगा ना उसका इंटरनल और ये जो Sohna नजर आ रहा है ना, इसका नाइट व्यू दिखाऊंगा। रात में ये Sohna कैसा दिखता है, क्या सच में इस सोने से सोना मिल सकता है, क्या सच में आपको एप्रिसिएशन मिल सकता है, क्या सच में यहाँ पे रहना बड़ा अच्छा है, एंजॉयमेंट है, पीसफुल है, कैसा है, वो सारी चीज़ें अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा, क्योंकि मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा यहाँ पे। और लोगों के बहुत सारे डाउट हैं कि Sohna की मार्केट में वो दम नहीं रहा। भाई बहुत दम है, तभी आज सेंट्रल पार्क ढाई लाख रुपए गज क्यों पहुंच गया, क्यों अफोर्डेबल साठ सत्तर लाख रुपए में बिक रहे हैं, क्यों अफोर्डेबल के अंदर पंद्रह हजार रुपए का रेंट मिल रहा है, क्यों यहाँ पे बार बार प्लॉट के रेट डेढ़ लाख रुपए गज दीनदयाल पहुंच चुका है। तो कौन खरीद रहा है, कौन रेट रिवाइज कर रहा है, क्योंकि डेवलपर के पास तो कोई माल नहीं है, सारा रीसेल माल है, तो कोई ना कोई तो खरीदने आता है इनको। त्रेहान फ्लोर बना रहा है, त्रेहान फ्लोर बेच रहा है, सिग्नेचर ने इतने सारे फ्लोर बना के भी बेच दिए, उनको कौन खरीद रहा है। आसियान अपना फेज टू लेके आया था, वो किसने खरीदा। पीछे दीनदयाल सेक्टर चार पांच तक सब दीनदयाल फुली सोल्ड आउट है, डेवलपर के पास कोई माल नहीं है, तो उनको कौन खरीद रहा है। देखो जब भी किसी सोसाइटी या किसी भी टाउन को डेवलप करना होता है तो प्लॉट ही सबसे पहले आते हैं। जैसे जैसे वहाँ पे चीज़ें रीसेल में आना शुरू होती हैं, मार्केट आगे बढ़ना शुरू होती है। अगर मार्केट आगे नहीं बढ़ेगी तो आपकी Property को एप्रिसिएशन कैसे मिलेगा। समय पे अगर एंटर होएंगे तो वो एप्रिसिएशन मिलेगा, जब सब कुछ हो चुका होगा तो एप्रिसिएशन कैसे लोगे, क्योंकि वो चीज़ें डेवलप हो गई है। किसी चीज़ को डेवलप होने के लिए कुछ न कुछ तो चीज़ें चाहिए जो आगे बढ़ावा मिले। अब गुड़गांव के अंदर कोई लैंड पार्सल नहीं है तो नई चीज़ें नहीं आ रही ना, सारे के सारे नई इंप्लीमेंट नई प्रोडक्टों की तरफ जा रहे हैं। गुड़गांव से बाहर निकल रहे हैं, दिल्ली से लोग बाहर निकल रहे हैं, दिल्ली से सबसे ज़्यादा यहाँ पे आ रहे हैं Sohna में।
अगर यहाँ पे 10 व्यक्ति आते हैं तो उसमें से 6 से 7 दिल्ली के लोग मिलते हैं, द्वारका के लोग मिलते हैं, क्योंकि वो एक इन्वायरमेंट के अंदर आना चाहते हैं, एक Property एप्रिसिएशन के एरिया के अंदर आना चाहते हैं। भाई एलिवेटेड कॉरिडोर, नॉन स्टॉप गाड़ी, आप हाईवे टू हाईवे रहते हैं, सेक्टर के अंदर से आप साइबर सिटी या किसी अदर एरिया के अंदर जाना हो वो आपके लिए ज़्यादा टाइम लेगा, ये नहीं लेगा। तो अगली वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगली वीडियो जरूर देखना दोस्तों, बहुत कुछ सिखाने को मिलेगा आपको। Thank you दोस्तों।